गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, अभी सुबह के साढ़े तीन बजे हैं और अब मैं पहले ऊपर वाले फ्लोर पे ही चली गई थी पोछा लगाने, क्योंकि जो पोछा था वो ऊपर ही था। मैंने सोचा ऊपर जाना ही पड़ेगा तो पहले ऊपर से पोछा लगाती हूँ, नीचे आऊँगी। फिर ऊपर के फ्लोर्स लगा चुकी हूँ, फिर चार दस हुए हैं। उसके बाद मैंने पानी का कार्यक्रम अपना शुरू किया, थोड़ी बहुत स्ट्रेचिंग की और एक्सरसाइज, जैसे अभी न्यू मून शुरू हो जाएगा तो फिर मैं शुरू कर दूँगी। और आज मैंने नहीं किया, कल से देखती हूँ। फिर उसके बाद बाहर पानी डालने का रिचुअल। तो आज की जो वीडियो है मैं सोच रही हूँ कि आपके साथ पूरे दिन का रूटीन शेयर करूँ, क्योंकि आप लोगों ने बोला था कि पूरा दिन का भी शेयर करना है। तो उसके बाद ये पानी वानी से बाहर धोने का, और चार बज के चालीस मिनट करीब होने वाले हैं। अब मैं पोछा लगाऊंगी। अब मेरी स्पीड मुझे लग रहा है पोछा लगाने की बढ़ रही है, तो अब मैं नीचे जो ग्राउंड फ्लोर है वहाँ मैं पोछा लगाऊंगी। आज ऊपर भी हाथ से ही लगा दिया और भगवान वाले रूम में कमल जी ही करते हैं नहाने के बाद। और पाँच बजने वाले हैं, अब मैं नहाने जा रही हूँ और ऐसा लग रहा है मैं जिम से आई हूँ, पूरा पसीना पसीना। कमल जी नहा चुके हैं और पाँच बीस हो चुके हैं, नहा के आ गई हूँ। और ये मैंने जो ब्लैक सूट पहना है इसके साथ मैं दुपट्टा सोच रही हूँ कौन सा जाएगा, ब्लैक वाला ज़्यादा अच्छा लग रहा है या मरून वाला। सबको सब काम <laughs> और हम लोगों के लिए ये काम बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो ये ब्लैक एंड ब्लैक के साथ वाइट वाला, फिर मैंने सोचा ये ज़्यादा मुझे मज़ा नहीं आ रहा, फिर मैंने ये ओढ़ा। और आज मैंने आ, मतलब इस टाइप से मैं पहली बार पहना है मैंने शायद, मतलब बिल्कुल ही ब्लैक पूरा ऊपर से नीचे तक। और मैंने सोचा अगर ब्लैक दुपट्टा ले लिया ना, अगर बाहर चली गई तो लोग सही में शनिदेव समझ लेंगे मुझे। तो दुपट्टा थोड़ा कुछ ऐसा रखती हूँ जिससे कि थोड़ा कलर आए। और एक लिपस्टिक लगाने के बाद दूसरी लिपस्टिक लगा ली मैंने, जो लाइट कलर की होती है ना उसको मैं नीचे लगाती हूँ, जो जिसकी क्वालिटी बहुत अच्छी हो, और डार्क कलर ऊपर। और ये दुपट्टा जो है इसके टसल्स पता नहीं क्यों इतने बड़े बड़े ऐसे डाल रखे हैं ना, जो कहीं भी चलो ऐसे फंसते रहेंगे उलझते रहेंगे। तो मैं सोच रही हूँ इसको कट कर दूँ, क्योंकि आज पूजा मुझे आने के बाद करनी है और आज कमल जी को थोड़ा लेट से जाना है, तो आज मतलब दोपहर में जाना है, सुबह के टाइम नहीं जाना है। तो इसलिए मैंने सोचा कि आज पूजा आके करूँगी और अभी टाइम है तो इसको ये सब जो कार्यक्रम है ये अपना पूरा कर लूँ, क्योंकि ये ये भी मुझे बहुत ज़रूरी लगता है। ये टसल्स मैंने काट लिए, अब ये थोड़ा सा इंसानों जैसा दुपट्टा लग रहा है, अब इसको भी काट लेती हूँ। तो इसको दोनों साइड से कट करके फिर ये मतलब अब मैनेजेबल लग रहा है, नहीं तो इसके टसल्स हर जगह फंसते रहते थे। अब ये टेंशन की सीधी साइड कौन सी है, इन सब दुपट्टों में यही चक्कर होता है, पता ही नहीं लगता रहता है सीधी साइड कौन सी है उल्टी कौन सी है। और ये जब मैंने लिया था ये मरून कलर का था, एक वॉश में ये लाल हो गया, लाल और काला हो गया, तो रंग बदलता रहता है। साढ़े पाँच बज के अब मैं जा रही हूँ मंदिर, और मंदिर से आने के बाद फिर मैं आपसे मिलती हूँ। आज घर की पूजा नहीं करके जा रही हूँ तो आने के बाद करना होगा। पौने छः बज गए, मंदिर से आ चुकी हूँ और जो मेरा जो नियम है कूलर की हवा खाने का वो <laughs> बैठी हूँ। और छः बज गए हैं और जो सुबह कपड़े वगैरह फैलाने थे तो वो कपड़े मैं लेके आई हूँ, अब ड्रायर में डालूँगी। और जब तक कपड़े सूखेंगे तब तक मैं छत पे ज़रा सूरज भगवान को जल वगैरह चढ़ा के आ रही हूँ। उसके बाद फिर नीचे की पूजा करनी है। और सुबह थोड़ी सी बारिश हो रही थी तो इसलिए मतलब ये है कि आज पौधों में पानी अभी नहीं डालूंगी तो भी चल जाएगा। और मेरी हेयर स्टाइल देख के तो मुझे ये लग रहा है हेयर स्टाइल पता नहीं कहाँ से करवाई है, और मुझसे होती ही नहीं है। और बारिश हुई है ना तो थोड़े से पौधे थोड़े से नॉर्मल लग रहे हैं, और जो कुछ सूख गए थे पौधे वो कमल जी ने उखाड़ के हटा दिए कल।
तो अब थोड़े थोड़े पत्ते आने लगे नए। सही में इस बार जो धूप थी ना उसमें पौधों की दुर्गति हो गई और मनी प्लांट भी हमारा बहुत ही ख़राब हो गया, उसको भी सही करना पड़ेगा किसी दिन। और ये छत पे आपको पूरा पानी पानी दिख रहा होगा, बारिश हुई थी सुबह, तो मौसम इसलिए थोड़ा सा आज कंपेरेटिवली ठंडा है, इसलिए मैंने ब्लैक सूट पहनने की हिम्मत करी। मैंने कहा शनिवार भी है, आज पहन लेती हूँ, नहीं तो ऐसे ब्लैक कलर तो वैसे भी नहीं पहना जाता और मुझे ब्लैक कलर वैसे उतना पसंद नहीं है, लेकिन ये होता है ना कि कुछ चीज़ें ब्लैक में लगता है कि सही है, इसीलिए। तो चलिए थोड़ी सी वॉक कर लेती हूँ, उसके बाद अब फिर से नीचे जाके कपड़े मेरे ड्राई हो चुके हैं, इनको फटाफट से फैला के फिर जो आगे का पूजा का रिचुअल है <laughs> रिचुअल कह रही हूँ, जो पूजा करनी है मुझे वो करूँगी, और फिर उसके बाद जाके ब्रेकफास्ट बनाऊँगी। आज थोड़ा हम लोग लेट हो जाएंगे, लेट इसलिए क्योंकि पूजा करके नहीं गई थी मैं, इसीलिए। तो मेरा जो रूटीन होता है ना, तो जो घर के जैसे लोग जिनका जैसा रूटीन होता है उस हिसाब से चलता है। साढ़े सात बज गए, नीचे आ गई हूँ मैं पूजा करके, मतलब जिसको जैसे जल्दी जाना होता है कहीं तो उस हिसाब से, मतलब देश काल परिस्थिति देख के अपना रूटीन सेट करना चाहिए ताकि किसी को दिक्कत ना हो, हमें भी दिक्कत ना हो। अब उसके बाद किचन में आने के बाद जो नाश्ते की तैयारी है वो चल रही है। जब मैं जल वगैरह चढ़ा के आती हूँ, ऊपर से छत से आती हूँ, तो थोड़ा बहुत कुछ फ्रूट्स वगैरह खाती हूँ, फिर उसके बाद ब्रेकफास्ट बनाती हूँ। तो बना ज़्यादा कुछ नहीं बना रही हूँ, पोहा बना रही हूँ बहुत सिंपल तरीके से। और आजकल सब्जियाँ तो कुछ मिलती नहीं हैं, और ये सरसों एकदम इतनी उड़ने लग जाती है ना, तभी मैंने इसको कवर कर दिया है। और ये मुझे लग रहा है जब पैन ये खूब पुराना हो जाएगा तब मैं इसका लिड लेके आऊँगी। इसके लिए भी कुछ करना पड़ेगा, निकालना पड़ेगा। एक्चुअली ऊपर रखा हुआ है ना तो मेरे से वो उतरेगा नहीं। ऊपर भी में भी जो ऊपर वाली शेल्फ़ है ना तीसरी मंजिल पे, वहाँ पे रखा हुआ है। इसमें नमक, धनिया धनिया पाउडर तो मैं किसी भी चीज़ में, मेरा बस चले तो खीर में भी डाल दूँ। <laughs> खुशबू जो आती है ना धनिया की, वो बहुत अच्छी लगती है मुझे। थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सी डाल रही हूँ, और थोड़ा सा धनिया और थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर और थोड़ा चाट मसाला। बस इनको थोड़ी देर के लिए ढक दूँगी। और ये थोड़ी सी काली मिर्च डाल रही हूँ अभी, बिल्कुल थोड़ी सी डाल रही हूँ क्योंकि कई बार ज़्यादा तीखी हो जाती है। थोड़ा सा चाट मसाला, चाट मसाला से टेस्ट थोड़ा और ज़्यादा चटपटा आ जाता है। और उसके बाद इसको इस थोड़ी देर चला के फिर इसको ढक दूँगी। और जैसे सॉफ्ट हो जाएगा तो पोहे को थोड़ा सा वॉश करके फिर इसमें हम डाल के दो चार मिनट के लिए चलाएंगे, फिर एक दो मिनट के लिए इसको ढक देंगे। बन के हमारा तैयार हो गया ब्रेकफास्ट। पर पोहा खाने के बाद है ना नींद अच्छी आती है। <laughs> तो इसीलिए ना अगर आपको ऐसा लगे तो खाने के बाद है ना कोई ऐसा काम चुन लेना जिसमें खड़े रह के करना पड़े, जैसे बर्तन धो लिए या कुछ ऐसा कर लिया ना जिसमें खड़े रहना पड़े, नहीं तो कुछ देर नींद आती है इससे। बस थोड़ा सा पानी डाल के इसको ढक दिया, क्योंकि थोड़ा वो होता है ना, फूलता है ना बाद में जाके पेट में, इसीलिए शायद कहते हैं नींद आती है, कहते हैं क्या आती है। तो आठ बीस हो चुके हैं। अब उसके बाद हम बर्तनों को निपटाएंगे। और मैंने आलू बॉयल होने के लिए चढ़ा रखे हैं क्योंकि आज खिचड़ी बनानी है, आज शनिवार है इसलिए। और खिचड़ी के साथ आलू का भरता हम लोग बनाते हैं। और कमल जी को मैंने बोला था कि थोड़ी देर बाद चाय पीना, क्योंकि अभी अभी ब्रेकफास्ट किया, उन्होंने चाय दूध का पतीला ही चढ़ा दिया है चाय बनाने के लिए। <laughs> वो ऐसे ही चढ़ाते हैं, चाहे मलाई हो चाहे कुछ हो, वो हटाते नहीं हैं, वो ऐसे ही पतीला जाके चढ़ा देंगे।
जबकि इतने सारे सॉसपैन हैं, लेकिन वो जो बर-, जिस बर्तन में भी दूध होगा ना वही जाके सीधे चढ़ा चढ़ा देते हैं। तो वो अपने लिए और यश के लिए बना रहे हैं, कोई तो उन्हें चाहिए। मुझे पूछा था, लेकिन मेरे तो अगर मैं चाय पी लूँ तो फिर तो पता नहीं मुझे कितनी ज़्यादा गर्मी लग जाएगी। तो और Bedsheet जब गंदी हो जाती है ना तो सही में मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन होने लग जाती है। तो फिर मैंने कहा पहले बेडशीट्स वगैरह बदल लूँ, और कल संडे है तो कल इन सबको धो दूँगी, सुबह सुबह ही लगा दूँगी मशीन। और ये आज अमावस्या है तो इसलिए आज क्या आधा तिथि कल थोड़ी सी, मतलब ये 2 दिन की पड़ जाती है ना, तो कल रात को ही मैंने निकाल के रखा था। ये है इसमें, मतलब अमावस्या पर कोशिश करनी चाहिए कुछ ना कुछ अपने पितरों के निमित्त आपको ज़रूर वो करना चाहिए। अगर आपके पेरेंट्स हैं भी तो भी कोई बात नहीं, वो तो करते ही होंगे, लेकिन हर किसी का फ़र्ज़ होता है ना, तो इससे आप देखेंगे कि आपको मतलब काफ़ी सही लगेगा। अगर कुछ पितृ दोष वगैरह भी होता है ना तो उससे भी आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा। मतलब अपने पितरों के निमित्त अमावस्या, अमावस्या के लिए वो करके फिर पंडित जी को वो आप दे सकते हैं। फिर अब आ गई हूँ मैं ऊपर, यहाँ पे भी चादर बदलने की आवश्यकता पड़ गई थी। और बेड के साइड में बेड हेड जो है ना उसमें मैंने खूब सारे, उसमें थोड़े से वो गैप है तो मैंने खूब सारे अपने क्लचर रखे। मेरे जब भी क्लचर गुम होते हैं ना तो मैं यहीं से लेके यूज़ करती हूँ, बहुत सारे हैं। और ये ऐसे है ना कि सबको दिखाई देगा, इसलिए मुझे अब ये लोग नया, अगर मैं इनके साथ जाऊँ कहीं बोलूँ क्लचर ख़रीदना दिलाते भी नहीं है। दस बज गए हैं और अब मैं शांति से बैठूँगी। और अब का जो टाइम होता है ना, अभी एक आध घंटे, क्योंकि अभी कमल जी को फिर मतलब आज उस हिसाब से थोड़ा जल्दी निकलना है, बारह साढ़े बारह तक, तो ग्यारह बजे तक मैं नीचे जाऊँगी खाना बनाने। तो खिचड़ी बनानी है, ज़्यादा कुछ है नहीं, तो अब थोड़ा सा मैं यहाँ पे कुछ अपना काम करूँगी। और उसके बाद मैंने खिचड़ी बना ली है, नीचे आ गई थी मैं। और फिर दोपहर की आदत नहीं है ना मुझे टाइम के साथ वो करने की, ग्यारह सवा ग्यारह के करीब आ गई थी। और खिचड़ी बन चुकी है और इसके साथ आलू का भरता, आलू मैंने पहले ही बॉईल करके रख लिया था, सुबह ही कर लिया था। और मैंने थोड़ी सी खिचड़ी बचा ली है अपने लिए शाम के खाने के लिए। इसके साथ पापड़, अचार और आलू का भरता और घी। और बस ये मैंने खिचड़ी रख दी ढक के अपने लिए। और बारह दस हो चुके हैं, इधर का काम निबट चुका है। और फिर अब मैं ऊपर आ चुकी हूँ लगभग साढ़े बारह बजे। और फिर ऊपर मैंने अपना थोड़ा बहुत काम किया, फिर चार दस पे मैं नीचे आई। तो इस टाइम पे मैं अपना कुछ जो भी मेरा काम होता है वो करती हूँ, या कभी कभार सिलाई उलाई का करती हूँ। फिर नीचे आके आलू पराठे बनाने मुझे आज शाम को यश ने बोला था आलू पराठे बनाने, मैंने कहा चलो ठीक है पहले आलू उबाल लेती हूँ। तो पहले मैंने वो खाना खाया। तो मैं क्या करती हूँ ना, जो लंच बनाती हूँ ना अपने लिए थोड़ा सा रख लेती हूँ, क्योंकि मुझे थोड़ा जल्दी खाना होता है, तो फिर मैं वही खा लेती हूँ, फिर इन लोगों के लिए बनाती हूँ। और कभी कभार लेट हो जाता है तो फिर खाती हूँ। और जिस दिन व्रत होता है जैसे मंगलवार के दिन, तो उसमें ये होता है कि खाना रात को खाते हैं, तो मतलब पूजा के बाद, तो उस दिन फिर लेट खाती हूँ। तो मतलब जैसा जैसी सिचुएशन होती है वैसे ही। और शाम हो चुकी है, अब कमल जी आ चुके हैं, पधार चुके हैं, तो अब उनके आते आते ही बोलते हैं चाय बनाओ, जैसे लगता है ना <laughs> पहले ही बोल देते ना, तो फिर चाय मैंने चढ़ा दी है। और फिर साथ में नींबू पानी बना रही हूँ। मैंने सोचा यश के लिए भी बना ही देती हूँ, क्योंकि मैंने तो अभी तो खाना खाया है, अभी क्या ही पीऊँगी। तो दो गिलास नींबू पानी बना रही हूँ।
और उसके बाद चाय। और जैसे डिनर जिस दिन जल्दी बनाती हूँ तो शाम को मैं कुछ स्नैक्स वगैरह नहीं बनाती हूँ, नहीं तो फिर ये लोग खाने में नाटक करते हैं कि अभी नहीं भूख है। और ये छन्नी देखो, ये कमल जी ने सुबह चाय बनाई थी ना, छन्नी को इतनी ज़ोर से ठोका ना चाय पत्ती हटाने के लिए जब बाद में तो <laughs> ये छन्नी टूट गई। वो तो शुक्र है मेरे पास एक्स्ट्रा छन्नी थी, नहीं तो पता नहीं अभी कौन जाके लेके आता। तो चाय बन चुकी है कमल जी की। और उसके बाद फिर अभी मैं आलू पराठे वगैरह बनाऊँगी। मेरा तो अपना डिनर हो ही चुका है, मैं बहुत जल्दी खाना खा लेती हूँ, तो आप अपने हिसाब से देखना, क्योंकि जैसा आपको सूट करे, जैसा आपका मतलब आपकी ज़िम्मेदारी हो परिवार की, उस हिसाब से आप चलना। तो सबका अलग अलग Routine होता है और अपना अपना मतलब जैसी ज़रूरत है उस हिसाब से हमें Routine को वो करना चाहिए। और हमें फ्लेक्सिबल रहना चाहिए कि जैसे हमारे मतलब अगर मान लीजिए किसी दिन हमें ज़्यादा काम है तो हम अपना थोड़ा सा Routine चेंज कर लें, किसी दिन कम काम है तो उस हिसाब से हम एडजस्ट कर सकें, बिल्कुल रिजिड नहीं होना चाहिए। और फिर आलू को अच्छी तरीके से हम भून के बनाएंगे आलू पराठे। जैसे आलू थोड़े से मैंने ज़्यादा वो करे हैं, लेकिन मैं सबको बराबर कर दूँगी, मतलब ना आलू बचने दूँगी ना आटा। <laughs> आटा मैंने चार पराठों का लगाया है तो चार ही बनाऊँगी और इसमें आलू इतना ज़्यादा भर दूँगी चाहे मतलब सुबह के लिए नहीं बचाऊँगी इसको, मतलब बिल्कुल बराबर कर देती हूँ कि कभी आटा ज़्यादा भी लग जाता है ना तो फिर मैं मोटी मोटी रोटियाँ बनाती हूँ, क्योंकि अगर मैं अगर ज़्यादा रोटियाँ बनाऊँगी ना तो ये लोग खाएंगे उतना ही गिनती का जितना खाते हैं, इसीलिए मैं फिर मोटी बना देती हूँ। फिर ये लोग सोचते हैं मुझे तो बनानी नहीं आती। <laughs> अब छः बजने वाले हैं और खाना वगैरह मेरा आ, मतलब बन ही चुका था तो ये लोग खा चुके हैं। और उसके बाद की जो गैस की सफाई और बर्तन की सफाई, उसके बाद किचन का काम होने के बाद फिर मैं निश्चिंत होकर अपना जो भी मुझे करना होगा वो मैं कर सकती हूँ। तो अभी छः बीस होने वाले हैं,
जो अभी लगभग साढ़े छः बजने वाले हैं। और अभी उसके बाद मैं जो मुझे घर का थोड़ा सा लगता है ना किसी एरिया की क्लीनिंग, तो वो मैं करती हूँ, या फिर अपना कोई ज़रूरी काम। आज, आज लेकिन जो है आज मुझे ये वीडियो पोस्ट करनी है <laughs> क्योंकि दिन में मैंने एडिट नहीं किया था, क्योंकि आप लोगों ने बोला था ना कि आफ्टरनून का भी दिखाना, तो आफ्टरनून में तो ऐसा कुछ ज़्यादा कुछ करती नहीं हूँ, जो घर का मतलब घर के काम के अलावा अपने अपने लिए टाइम जो होता है वो अपने लिए ही यूज़ करती हूँ। और कई बार ऐसा होता है ना कि जैसे कुछ काम ज़रूरी है तो फिर आफ्टरनून का टाइम जो है उसमें चला जाता है। और उसके अलावा जैसे कि अभी मुझे हॉल वीडियो शूट करनी है तो फिर आज फिर कोई साफ़ सफाई नहीं करूँगी, हॉल वीडियो शूट करूँगी। तो चलिए आज का ब्लॉग यहीं तक था, मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में या किसी नए ब्लॉग में, और तब तक के लिए बाय बाय। और अब मैं कूलर चलाने <laughs> वाली हूँ, कूलर के आगे बैठना तो ही मेरा रिचुअल है गर्मियों का, क्योंकि गर्मी भी मुझे सबसे ज़्यादा लगती है, सर्दी भी सबसे ज़्यादा लगती है। गर्मी में ऐसा लगता है पूरी दुनिया मुझसे ज़्यादा कोई किसी को गर्मी नहीं लगती होगी, और सर्दी में मुझसे ज़्यादा किसी को सर्दी नहीं लगती होगी। तो चलिए मिलती हूँ नए ब्लॉग में, बाय बाय।